बेसिकली एबाउट एक केस जो 1990 में 21 मई को हमारे जो मीरवाईज थे फारुक साहब उनकी निधन हुआ था उनकी कतल हुई थी टेररिस्ट के हाथ हिजबुल मुजाहिदिन टेररिस्ट के हाथ हुआ था और वो केस जो है पोली स्टेशन नगीन में इसकी केस बाद में वो केस पोली स्टेशन नगीन से CBI को ट्रांसफर कर दी गई CBI की केस नंबर बगारा हमने आपको एमेल के जडिये बता देंगे तो वो एक लंबा सा नंबर होता है और वो केस इन्वेस्टिकेट करने के बाद CBI ने स्पिसल डेजिगनेटेट टाडा कोट जो दिल्ली में है वहाँ पे उन्होंने एक कातल को एक अक्यूस्ट को सजा दिलवाया उसमें कनविक्शन हुई कोट ने उसको लाइफ सेंटेंस कर दिया उसको उमरकेद उसके खिलाफ जो है गोसित कर दिया गया इन्वेस्टिकेशन के दोरान यह पाया गया कि इसमें पांच अक्यूस्ट थे तो पांच अक्यूज जो थे उसकी गिरोह का जो कमेंडर था वो था अब्दुल्ला भंगरू पर जब केस ट्राइल हुआ इन्वेस्टिकेशन के बाद सिर्फ एक बंदे को पकड़ा गया था वो था आयूगडार तो आयूडार के खिलाप लंबा केस चला और केस जो है F.I.R. No. 61-1990 ओरिजिनल पुलिस्टेशन नगीन का वो केस जाके 2009 में खतम हुआ यानि कि कम से कम 10 साल उसको लग गए नो साल लग गए उसको टाडा कोट में जब कन्विक्शन हुई आयूडार को लाइफ सेंटेंस हो गया और बाकी चार जो थे वो जब ट्राइल में गए तो वो चार लोग भगडे थे उसमें जो में गिरह का जो लीडर था अब्दुला बंगरू वो ट्राइल के दोरान एंकाउंटर में मरा गया यानि कि चार लोग जो है इंग्लिश में जैसे कहते हैं कि देवरन दे रान सो अब्दुला बंगरू who was found to be the leader of the team, he was killed in an encounter, subsequently रह्मान शिगन करके एक और accused था वो भी मरा गया एंकाउंटर में उसके बाद दो बंदे जो है वो भागने में कामियाव रहे उनका नाम है जावेद भट और आयूग भट जावेद भट जो है अजबल खान है उनका code name दूसरा जो है वो जोहर रहमत भट कोड बिलाल और ये लेट महमत रमजान भट के बैटे हैं ये भी बट मनुक के रहने वाले हैं पहले वाले जो है वो नटीपुरा स्रिनगर के हैं अब जैसे टिपिकली कहते हैं कि लौंग आर्म जदिलौ तीस बतिस साल के बाद उनका व इदर उधर तो आज उनको पकड़ा गया है और CBI टीम जो है उनको प्रोक्लेम्ड आफेंडर्स के नोटिस लेके दिल्ली से आई है और उनको फिरासत में ले लिया है अब वो दे विल फेस्टे ट्राइल पांच में से दो अल्रेडी गुजर चुके हैं एक जेल में है इंदी जेल अभी बाकी जो यह दोनों पकड़े गए हैं जो भगोडे थे जो आप सकंडर थे अब वो ट्राइल फेस करेंगे इसके साथ मेर वाइस साब की कतल का जो है सभी अक्यूज्ड जो है वो बाट तु जस्टिस अजदे सहीं इंग्लेश इतना ही कहना था आज की प पढ़ लेता हूँ जाबेद अहमद भट कोड अजमल खान सन अफ लेट हभिबला भट रिजिदेंट अफ सोलीना बला आठ प्रिजेंट अजाद बस्ति नटीपुरा स्रिनगर दूसरे का नाम है जोहूर अहमद भट आक्चुली जो ट्रिगर चलाने वाला है वो जो बेड रूम में गया था कोड बिलाल सन अफ लेट मोहमद रमजान भट रेजिदेंट अफ डंडर क्षा इफ आम प्रणांसिंग निरें करेक्टी बटमालू से नगर तो यह इसाइय की इन्वेस्टिकेशन के दोरान यह इंट्रिजेंस जेनरेट हुआ था तो इस इंट्रिजेंस से भाग गे थे अब वो ट््राइ़ल को सामना करें हमने कहा कि एसाइय की इंट्लिजेंस के जरिए हमने ऑपरेशन के जरिए हमने पकड़ा और पकड़के अभीlessive Coatch suspicion में आ चुकी है अब उनको हमने हंड aufr कर चुके अब वो ले जाएंगे उनकी बातित्तीकारवाइट थ आगे करेंगे